हेलो एवरीवन, वेलकम है आप लोगों का। देखिए, आज हम लोग बात करने वाले हैं एक न्यू वैकेंसी जो आई है, वो है हमारा PGT यानी post graduate teacher का वैकेंसी आया है। बहुत ही अच्छा वैकेंसी है, ठीक है। और इसको कंडक्ट करने वाली है JSSC। तो झारखंड के लिए स्पेशली जो एसएससी बोर्ड है, ठीक है, वो इस एग्ज़ाम को कंडक्ट करेगी और इसके थ्रू जो है जो वैकेंसी है उसको फुलफ़िल किया जाएगा। तो हम लोग बात करेंगे आज जो हम लोग PGT पे बात करेंगे, ठीक है, कि हम अगर post graduate teacher बनना चाहते हैं तो आपको पता है कि आपको पोस्ट ग्रेजुएट होना चाहिए, ठीक है, और ट्रेंड होना चाहिए, यानी आपका बीएड भी जो है कंप्लीट होना चाहिए। तो अगर आपने पोस्ट ग्रेजुएट कर रखा है तो जिस subject में आपने कर रखा है आप उसमें ट्रेंड भी हैं, तो डेफिनेटली आप उसके लिए तैयारी कीजिए, ठीक है। बहुत अच्छा एग्ज़ाम है, सैलरी भी झारखंड का काफ़ी अच्छा है, आपको मालूम है, ठीक है। और जो है लास्ट जो है 2018 में एग्ज़ाम हुआ था, जो 2018 में ही फुलफ़िल हो गया, ठीक है। तो इसी तरीके से ये इस बार भी होगा। बहुत जल्दी ये एग्ज़ाम हो जाता है, अब बहुत जल्दी जो वैकेंट सील है, सीट्स है वो फुलफ़िल हो जाते हैं, ठीक है। तो हम लोग आज बात करेंगे जो subject हमारा वो है मैथमेटिक्स, ठीक है। अगर आप मैथ्स के टीचर बनना चाहते हैं, क्योंकि इसमें क्या होता है, इसमें subject बेस्ड टीचर होते हैं, ठीक है, स्पेशलिटी होनी चाहिए आपकी उसमें, तभी आप उसको कवर कर पाएंगे। तो जो मैथ्स है हमारा PGT में, तो हम लोग आज ये बात करेंगे ना कि आप इसको कैसे कर सकते हैं, ठीक है, इसका सिलेबस क्या है, स्ट्रेटेजी क्या होगा, ठीक है। और मैं अपने चैनल के थ्रू या अपने क्लासेस के थ्रू आपको आ, क्या सुविधा दे सकता हूँ कि आप आसानी से निकाल लें, ठीक है। चूँकि मैं भी एक PGT टीचर हूँ, आपको मालूम है, तो अपना एक्सपीरियंस भी साझा करूँगा। तो बहुत छोटा सा वीडियो है, आप लास्ट तक देखिए। मैं सिलेबस के साथ साथ इसकी स्ट्रेटेजी आपको बता देता हूँ ताकि आप, आपको तैयारी करने में कोई दिक्कत ना हो, ठीक है। तो सबसे पहले देखते हैं कि इसका सिलेबस क्या है, ठीक है। देखिए, सबसे पहले अगर हम लोग सिलेबस पे बात करें तो सिलेबस वही है जो 1018 में जो एग्ज़ाम हुआ था, ठीक है, वही सिलेबस आपको यहाँ पे दे रखा है। अगर आप सिलेबस को देखेंगे तो देखिए लीनियर अलजेब्रा, ठीक है, इसी में आपका मैट्राइसिस भी आ जाता है, calculus, ordinary differential equation, partial differential equation, algebra, algebra यानी एब्स्ट्रैक्ट अलजेब्रा, मॉडर्न अलजेब्रा, ठीक है, कॉम्प्लेक्स एनालिसिस, वेक्टर एनालिसिस। इधर आप देखेंगे तो statics, dynamics, hydrostatics, mechanics, fluid dynamics, operation research, probability, geometry, logics, ठीक है। तो यही इसका सिलेबस है। तो लेकिन देखिए, मैं आपको इसका स्ट्रेटेजी जो समझाना चाहता हूँ वो ये कि याद रखिएगा कि इसमें दोनों तरह का मैथमेटिक्स है ना, प्योर मैथमेटिक्स भी है और अप्लाइड मैथमेटिक्स भी है, ठीक है। तो किन्हीं का प्योर मैथमेटिक्स ज़्यादा अच्छा रहता है, किन्हीं का अप्लाइड ज़्यादा अच्छा रहता है, ठीक है। बट मेरा जो जनरल एक्सपीरियंस है वो ये है कि प्योर और डिफरेंशियल इक्वेशन ये ज़्यादा लोगों का अच्छा रहता है। तो आपका जिस पेपर पे पकड़ है ना, आप उसको लेकर के आगे बढ़ेंगे अपनी तैयारी को, याद रखिएगा, ठीक है। याद रखिएगा कि आपका जो एग्ज़ाम है वो CBT मोड में होगा, ठीक है, कंप्यूटर बेस्ड पेपर आपका होने वाला है, ठीक है।
और दूसरा ये है कि जब आपका एग्ज़ाम हो जाएगा तो आपके जो मार्क्स आते हैं, आपका जो रैंक आता है वो आपको नॉर्मलाइज फॉर्म में आता है, ठीक है, यानी आपको नॉर्मलाइज किया जाता है। तो इस नॉर्मलाइज में काफ़ी इस बात का इम्पोर्टेंस बढ़ जाता है कि आपने कितने क्वेश्चंस अटेम्प्ट किए हैं और कितना उसमें आपने करेक्ट किया है। देखिए निगेटिव मार्किंग नहीं है, ये आपको पता है कि नो निगेटिव मार्किंग। तो अगर निगेटिव मार्किंग नहीं है इसका मतलब ये नहीं है कि आप सारा क्वेश्चन को अंदाजी बस भर के चलाइए और किस्मत के भरोसे अपने आप को छोड़ दीजिए। देखिए किस्मत भी उसी का साथ देती है ना जो अपना साथ देता है, ठीक है। और अपना साथ देने का मतलब ये है कि आपको तैयारी करना है, आपको थोड़ा उसमें वर्क करना है, ठीक है, मेहनत करना है। तो डेफिनेटली देखिए अगर तैयारी किया जाए तो कम टाइम में भी आप बहुत अच्छे से तैयारी कर सकते हैं, ठीक है। स्ट्रेटेजी इसका वही है जो CSIR NET का है, ठीक है। अगर हम नेट की तैयारी करते होंगे तो हम लोगों ने देखा था कि 2018 में भी जो क्वेश्चन आया था वो नेट से मिलता जुलता था। बहुत सिंपल क्वेश्चन नहीं आता है, अच्छे क्वेश्चंस आते हैं, कंपटीशन टफ है, ये बात जो है अपना आप पल्ले बांध लीजिए कि हमको मजबूत तैयारी करना है तभी हम कर पाएंगे, ठीक है। और उसके लिए जो है कॉन्सेप्ट आपका अच्छा होना चाहिए, कॉन्सेप्ट के बाद आपकी प्रैक्टिस अच्छी होनी चाहिए, और प्रैक्टिस के बाद फिर आपने कितना क्वेश्चन कर रखा है, कॉन्फिडेंस लेवल आपका क्या है, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट होता है। अगर आप इन छोटी बातों पर ध्यान देंगे तो डेफिनेटली आपका हिट कर जाएगा। तो मैंने जो बांट दिया है ना, मैंने जैसे इस तरफ जो मैंने बांटा हुआ है, देखिए ये जनरली इस पेपर पे अगर आप फोकस करें, मैंने आपको क्या बताया कि आपको हंड्रेड परसेंट पर कभी नहीं जाना है, पूरा क्वेश्चन बनाने के लिए आपको नहीं जाना, इसलिए कि उतना टाइम भी नहीं रहता है कि आप हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन कर पाइए, ठीक है। और याद रखिए कि इन इस इन एग्जाम्स में अगर मुश्किल क्वेश्चन आते हैं तो sixty to seventy percent question अगर आपने करेक्ट कर दिया है तो आपका एग्ज़ाम में हो जाता है, बल्कि आप अच्छे रैंक ले आते हैं, ठीक है, आप टॉप पे आ जाते हैं। तो अब इसका मतलब ये है कि हम पूरे पे पूरे जो है चैप्टर्स को पढ़ने जाएं और सिर्फ पढ़ करके एग्ज़ाम में चले जाएं तो इससे आप सक्सेस नहीं करेंगे। आप जो है पेपर चूज़ कर लीजिए, ठीक है, चूज़ करने के बाद उसको अच्छे से तैयारी कीजिए, कॉन्सेप्ट पूरा क्लियर कीजिए और उससे जो रिलेटेड क्वेश्चंस हैं उसकी प्रैक्टिस कीजिए, तब आप जाएंगे और आप सिक्सटी परसेंट ही करके आएंगे करेक्ट, लेकिन आपका डेफिनेटली हो जाएगा। क्योंकि नॉर्मलाइज होता है, नॉर्मलाइज के केस में आप पूरा क्वेश्चन करेंगे, ठीक है, गलत बहुत सारा रहेगा, तो ज़्यादा सही होने के बाद भी आपका रैंक नीचे आ जाएगा, जबकि जिसने कम अटेम्प्ट में ज़्यादा सही किया है उसका रैंक ऊपर आता है और इससे आप फिर छटने छट सकते हैं, ठीक है। तो मैथ्स में देखिए जो है ठीक ठाक सीट है, जैसे मुझे याद है शायद वन ट्वेंटी एट सीट है, सीट है, ठीक है, वो देख लीजिएगा आप, वो सारा आपको जो है इसके ब्राउज़र में मिल जाएगा, कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है, कितना सीट्स है। बट हमको टारगेट रखना है कि हम जो है बहुत अच्छा रैंक लेके आएँ ताकि हमको कोई दिक्कत ना हो एग्ज़ाम क्वालिफाई करने से लेकर के प्लेसमेंट और पोस्टिंग तक, ठीक है। तो अब देखिए यहाँ पे मैं जो आपको सजेशन देने वाला हूँ वो ये कि जो फेवरेट है, जैसे लीनियर अलजेब्रा, देखिए इससे क्वेश्चन श्योर आता है और सबसे ज़्यादा आता है। सिलेबस तो देखिए बहुत सारा है, लेकिन जिससे क्वेश्चन ज़्यादा आएंगे डेफिनेटली वो है लीनियर अलजेब्रा, कैलकुलस यानी आपका रियल एनालिसिस, ठीक है, डिफरेंशियल इक्वेशन जो कि अच्छा भी लगता है पढ़ने में, एब्स्ट्रैक्ट अलजेब्रा, ठीक है, कॉम्प्लेक्स एनालिसिस, वेक्टर एनालिसिस, इससे क्वेश्चन, बल्कि इसमें भी ये जो तीन है, ये आपका अलजेब्रा, कैलकुलस और लीनियर अलजेब्रा, ये तो आपको सबसे पहले तैयार कर लेना है पहली फुर्सत में, और जितना मेहनत करना है इस पर आप कर जाइए। उसके बाद ये तो आप अपने तैयारी को देख के चलिए कि आप कितना अच्छा आपका पकड़ है पेपर पे। इनकी तैयारी अगर अच्छी है तब इधर आइए, अदरवाइज़ इधर अगर आप नहीं भी देखते हैं फिर भी आपका एग्जाम में हिट कर जाएगा। इसलिए कि कुछ क्वेश्चन तो इसमें जो है ट्वेल्व और BSc second semester third semester level का होता है जो आपसे एग्जाम में हो जाएगा, कुछ क्वेश्चन ऐसे ही बन जाता है, ठीक है। लेकिन जो फोकस है, अगर आप तीन पेपर पे भी फोकस करते हैं, याद रखिएगा सिर्फ तीन पेपर भी पे भी अगर आपका फोकस है और इन तीनों को पेपर्स के सारे क्वेश्चन भी आप कर देते हैं तो मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि आपका हो जाएगा, डेफिनेटली हो जाएगा, आप श्योर रहिए, ठीक है। मैंने बहुत गहराई से देखा है क्वेश्चंस को और एग्ज़ाम्स को देख रहा हूँ, नेट को देख रहा हूँ, ठीक है, तो हो जाएगा। लेकिन अगर कॉन्फिडेंस और बढ़ाना है अपना, जो है हार्ट बीट को कम रखना है एग्जाम में कि भाई आएगा कि नहीं आएगा, तो डिफरेंशियल इक्वेशन को भी ऐड कर लीजिए। कॉम्प्लेक्स एनालिसिस जो बहुत ईजी है, बहुत ईजी है, याद रखिए, इससे क्वेश्चन बहुत जल्दी बन जाता है। तो जो ईजी भी है, ठीक है, और इंपॉर्टेंट भी है, उसको तो पकड़ लेना है, तो इसको पकड़ लीजिए। वेक्टर एनालिसिस को भी देख लेंगे, ठीक है। तो लीनियर अलजेब्रा, मैट्राइसेस, पूरा मेरा कंटेंट मेरे चैनल पे दिया हुआ है, ठीक है, जा कर के देखिए। अभी मैं बहुत सारे वीडियोस अपलोड करने वाला हूँ, आप बस पढ़ें जो है, और जो मेरा कोर्स अभी आएगा उसको आप इनरोल कीजिएगा, तो डेफिनेटली आप देखिएगा विन जरूर करेंगे, ठीक है, आप गोल तक पहुँचेंगे और इस बार जॉब की गारंटी होगी। तो पूरा कॉन्सेप्ट लीनियर अलजेब्रा इसमें आपको देख लीजिएगा अच्छे से, ठीक है, सिर्फ आपको space, vector space, vector sub space, ठीक है, को पढ़ना है, मैट्राइसेस को देखना है, मैट्राइसेस के डिफरेंट टाइप्स और इसके जो प्रॉपर्टीज़ हैं उसको देखेंगे, ठीक है। बट जो क्वेश्चन करेंगे ना तब उससे कॉन्फिडेंस आएगा। कैलकुलस रियल एनालिसिस है, यानी सीरीज देखना है, सीक्वेंस देखना है, कंटिन्यूटी, डिफरेंशिएबिलिटी, ठीक है, देखना है हमको फंक्शन का, ठीक है, और जो कन्वर्जेंसी होता है वो सब हम लोग डिस्कस करेंगे। इससे भी क्वेश्चन बिंदास आता है, ठीक है, आसान आता है, मज़ा आता है बनाने में। डिफरेंशियल इक्वेशन तो हम लोग को ऐसे ही अच्छा लगता है पढ़ने में, चाहे वो ऑर्डिनरी हो या पार्शियल हो, ठीक है। इसमें जो इंपॉर्टेंट कंटेंट है उसको भी मैं आपको दूंगा, बल्कि बहुत सारा अवेलेबल है। अलजेब्रा तो क्या, अलजेब्रा तो का तो भाई बात ही कुछ निराला है, ठीक है। Group theory, ring theory, field, कितना इंटरेस्टिंग चीज़ है, पढ़ेंगे दिल खुश हो जाएगा, ठीक है। कॉम्प्लेक्स एनालिसिस, वेक्टर एनालिसिस, तो इनको करने के बाद अगर एग्जाम कितना जल्दी होगा ये पता नहीं है, अगर टाइम रहता है तो हम लोग इधर जाएंगे, और अगर जल्दी एग्जाम होता है तो हम लोग इतना करके बैठेंगे और डेफिनेटली विन करेंगे, डेफिनेटली गोल हमारा होना ही होना है। तो आप मेरे साथ बने रहिए, ठीक है। सिलेबस को अच्छे से देख लीजिए और अभी से तैयारी पे लग जाइए, वेट नहीं करना है कि डेट आएगा, डेट इशू होगा। पिछले बार जो डेट इशू हुआ था ना तो दो मंथ के अंदर एग्ज़ाम हो गया था, तो हो सकता है आपको टाइम नहीं भी मिले, तो अभी से आप तैयारी में लग जाइए, ठीक है। और जो है मेरा फ़ोन नंबर आप यहाँ पे नोट कर लीजिए, ठीक है, क्या है, eight two seven one double six two one one seven, ठीक है। इससे आप मुझसे पूछ सकते हैं कुछ अगर दिक्कत है तो, ठीक है, फ़ोन कॉल भी कर सकते हैं, व्हाट्सअप करेंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा, फ़ोन हमेशा उठाना मेरे लिए पॉसिबल नहीं होता है, ठीक है, जब भी मैं फुर्सत में होऊंगा देख लूँगा, ठीक है। और जो कंटेंट्स हैं ना, उन कंटेंट को पढ़ने लगिए आप, ठीक है। आ, इसको दोस्तों से शेयर कीजिए अगर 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 आप बैच बनाते हैं, ठीक है, अगर बैच बन जाता है, ठीक है, चूँकि मैं भी गवर्नमेंट एम्प्लॉई हूँ, ठीक है, प्लस टू टीचर हूँ, तो मुझको भी टाइम निकालना पड़ता है। तो अगर आप बैच बना देते हैं और कुछ अच्छे बच्चे उसमें जुड़ जाते हैं तो डेफिनेटली मैं पूरी मेहनत से पढ़ाऊँगा, टेस्ट सीरीज भी आपको कराऊँगा, ठीक है। इनरोलमेंट का फ़ी भी आ, मैं कोशिश करूँगा कम से कम रखूँ। मेरे फ़ी के बारे में जान लीजिए, आप जो भी देंगे ना तो याद रखिए कि वो आप अपने सर्विस के लिए दे रहे हैं, ठीक है। जब मैं लेता हूँ तो फिर काम मैं पूरा करता हूँ, ये मेरी पूरी आदत रही है, ठीक है। तो डेफिनेटली आज ये शॉर्टकट वीडियो में, शॉर्ट वीडियो में आपको एक, एक, एक स्ट्रेटेजी समझाना था, एक आपको कॉन्फिडेंस देना था कि बहुत ज़्यादा नहीं है, बहुत सिलेबस देख के डरना घबराना नहीं है, ठीक है, आराम से तैयारी करना है, ठीक है, स्टेप बाय स्टेप करना है, बस आप पढ़ते जाइए, जितना हो सकता है करते जाइए। एग्ज़ाम का टाइम आइएगा तो उसमें अपीयर हो जाइए, ठीक है। एग्ज़ाम का फॉर्म अच्छे से भरिएगा, कोई मिस्टेक मत कीजिएगा, ठीक है, क्योंकि वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है एडमिट कार्ड का आपके लिए जो है इशू हो जाना, ठीक है। तो एडमिट कार्ड जो है आ जाए और बिल्कुल तैयारी करते रहिए और मैं आपके साथ बिल्कुल बना हुआ रहूँगा, ठीक है। तो आई होप एक छोटा सा इन्फॉर्मेशन था जो आपको अच्छा लगा होगा, तो लाइक इसको ज़रूर कीजिए, ठीक है। इसको अपने फ्रेंड्स के साथ में शेयर कीजिए ताकि एक बैच जो है बन जाए PGT का, ठीक है। और मेरे भी टच में जो बच्चे हैं तो मैं भी उनको ले लूँगा साथ में, ठीक है। तो आई होप ये आने वाला सर्विस हम लोगों के लिए है, ठीक है, बने रहिए। मैं तो ऐसे ही मैथ्स का दीवाना और जो मैथ्स के दीवाने हैं उनका दीवाना हूँ, ठीक है। अगर आप मैथ्स को थोड़ा सा अच्छे से दिल से पढ़ेंगे तो बहुत अच्छा लगेगा और सर्विस भी आ जाएगी, ठीक है। चलिए मिलते हैं, थैंक यू वेरी मच।